Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम लोग Target IAS 2021 के सेशन के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, ये Current affairs आपके रहेंगे March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs, यानी कि more than more than one year के Current affairs को हम लोग यहाँ पे कवर अप कर रहे हैं और बहुत ही well explained and detailed manner के अंदर। क्लियर है? याद रखें, ये session prelims plus mains perspective से हर एक चीज़ को कवर अप कर रहा है और ये सेशन आप लोगों को एग्जामिनेशन 2021 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्लियर है? और स्पेशली उन एस्पिरेंट्स के लिए जिनको Current affairs के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है। क्लियर है ना? और अगर मैं बात करूं, अभी तक हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी कि नाइन मंथ्स को कवर अप कर लिया है और हम लोग अब दिसंबर 2020 के Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। अभी तक का हमने दिसंबर के ऊपर तीन से चार लेक्चर्स को अटेंड कर लिया है और आज का हमारा लेक्चर नंबर 49 भी दिसंबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। क्लियर है स्टूडेंट्स? और मैं कुछ अनाउंसमेंट करना चाहूँगा वो नए लर्नर्स के लिए जो पहली बार मेरा सेशन देख रहे हैं कि अगर आपको ये सेशन का PDF चाहिए होगा तो आप लोग डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए लिंक पे जाकर PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है? और अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूँ तो students, myself Kanam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए हम लोग आज का अपना ये सेशन शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज की हमारी सबसे पहली न्यूज़ रहती है कि Supreme Court stays Andhra High Court order to examine constitutional breakdown, और ये न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर टू के लिए। <clears throat> शुरू करता हूं मैं आप लोगों के लिए न्यूज़। अब देखिएगा क्या है, यहां बोला गया कि the Supreme Court has stayed an Andhra Pradesh High Court, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने स्टे लगा दिया है आंध्र आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर Intending to embark on a judicial inquiry into whether there is a constitutional breakdown in the state machinery. अरे क्यों लगा दिया गया और क्या बोल दिया गया, यहाँ पे ये फोकस कीजिएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है रिसेंटली आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट के एक ऑर्डर को, और बोला गया है कि वो ऑर्डर्स के अगेंस्ट जुडिशियल इंक्वायरी की जाएगी whether there is a constitutional breakdown in the state machinery। तो ये कहना है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का। क्लियर है? यहाँ पे बोला गया है requiring a declaration of the president's rule in article 356। और क्या बोल दिया गया है, रिक्वायर किया गया है कि यहाँ पे प्रेसिडेंट्स रूल लगना चाहिए, आंध्र प्रदेश स्टेट के अंदर प्रेसिडेंट्स रूल लगना चाहिए under the article 356 of the Indian constitution. Clear है स्टूडेंट्स? यहाँ पे ये बेसिक चीजें हैं। अब ये क्यों आई न्यूज, इसके पीछे क्या था, वो चीज आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे। अब जैसा कि देख पा रहे हैं हम लोग, सुप्रीम कोर्ट ने फिर थ्री जज बेंच को हेड किया है, जो वो तीन जजेस रहेंगे उसको हेड करेगा by the chief justice of India, that is the S A Bobde, found the order disturbing and will take up the matter later on after vacations. Clear है स्टूडेंट्स? हालांकि ये चीज काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, करेक्ट। आगे चलते हैं। अब what do you mean by Andhra Pradesh high court move, क्या आ गया है यहाँ पे, तो फोकस कीजिएगा। लिखा while hearing a clutch, while hearing a clutch of habeas corpus petition in the October 2020, अक्टूबर 2020 के केस को लेकर बात की जाए हैबियस कॉर्पस के लिए, it's suo motu summoned the state council to assist it in the deciding whether in circumstances prevailing in the state the court can record a finding that there is a constitutional breakdown or not. तो ये कहना था हाई कोर्ट का। क्लियर है? अब what do you mean by habeas corpus? तो स्टूडेंट्स देखिए, habeas corpus is a Latin term, एक लेटिन भाषा से ये वर्ड लिया गया है जिसका लिटरली मीनिंग क्या रहता है, टू हैव द बॉडी। याद रखें ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहती है कि हैबियस कॉर्पस क्या चीज़ है, उसका लेटिन, लेटिन मीनिंग क्या रहता है। क्लियर है? यानी कि to have the body of, यानी कि under this the court issue an order. तो हैबियस कॉर्पस के आधार पे ही एक कोर्ट इशू करता है ऑर्डर्स को to a person who has detained another person to produce the body of the latter before it. Clear है? ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहने वाला है स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए, करेक्ट।
आगे चलते हैं। तो क्या बोला कि this writ is a bulwark of individual liberty. Individual liberty की यहाँ पे बात कर ली गई है, किसके against? Against the arbitrary detentions and can be issued against both public authorities as well as the private private individuals. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है? ओके, आगे चलते हैं। <clears throat> अब यहां पे फोकस कीजिएगा, यहां क्या लिखा कि the high court frame the constitution, sorry, the high court frame the question in an unprecedented manners and without any basis or pleadings by any of the parties to that effect. Clear है? अब इसी के आधार पे जो हाईलाइट किया गया कि प्रेसिडेंट्स रूल के लिए कि it highlighted the article 356, again prelim perspective से इंपॉर्टेंट है कि आर्टिकल 356 को काफी हाईलाइट किया गया। ये क्या डील करता है? आर्टिकल 356 डील करेगा कि failure of the constitutional machinery in a state is a power exclusively vested in the executive and not the judiciary. काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली चीज है ये वाली, यहाँ पे हाईलाइट किया गया आर्टिकल 356 को, यानी कि प्रेसिडेंट्स रूल की बात की गई है स्टूडेंट्स यहाँ पे, जो डील करते हैं एक फेलियर को of the constitutional machinery in a state, ठीक है, और इसकी powers is a power exclusively vested in the executive not in the judiciary, यानी कि ये जो पावर्स हैं वो एग्जीक्यूटिव पावर्स के अंतर्गत आती हैं, not in the judiciary system. Clear है? आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा गया कि under the constitutional framework it is not for the courts to decide. अब ये कोर्ट नहीं है, कहते it is not for the courts to decide as to whether there is a constitutional breakdown in a state, यानी कि बोला गया कि कोर्ट नहीं डिसाइड कर सकता है कि एक राज्य के अंदर क्या कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन हुआ कि नहीं हुआ, as they do not have any judicial discoverable and the manageable standards to determine it. Clear है? अगेन इंपॉर्टेंट रहेगा ये चीज। ओके, चलें आगे, आगे देखिए, मूव करते हैं आगे। तो यहाँ पे और क्या लिखा गया है कि the said fact is essentially an executive function, यानी कि जो एक फैक्ट है वो एक एसेंशियली एक एग्जीक्यूटिव फंक्शन आता है, ठीक है, and is necessarily required to be based on a detailed factual analysis. Correct है स्टूडेंट्स, यहाँ पे कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? आगे चलते हैं।
क्या बोला कि the high court order is a serious encroachment on the powers of the executive. Again most important point यहाँ पे रहेगा, बोला गया कि जो हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं वो एक एनक्रोच कर रहे हैं सीरियसली किसके पावर्स को, एग्जीक्यूटिव पावर्स को एनक्रोच किया जा रहा है as enumerated under the constitution and is violative of the doctrine of the separation of the power. और बोला गया कि ये एक वायलेशन है, किसका वायलेशन है कि सेपरेशन ऑफ पावर्स का। सेपरेशन ऑफ पावर जैसा कि लेजिस्लेटिव अलग रहेगा, एग्जीक्यूटिव वो है, और एक हमारे पास थर्ड आता है जुडिशरी। तो वो कंसेप्ट है यहाँ पे, इसी चीज को बोला गया कि वायलेशन हो रहा है किसका, doctrine of separation of the powers का। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे चलता हूं। Violative of the basic structure of the constitution, most important point for the prelim perspective. और यहां पे एक चीज और बोल दी गई है कि ये सेपरेशन ऑफ पावर का जो वायलेशन हो रहा है, इसी के आधार पे ये चीज बोल दी गई कि violative of the basic structure of the constitution. हालांकि हम लोगों ने ये चीज को पढ़ा है कि अमेंडमेंट्स कर सकते हैं, but but basic structure of the constitution कभी वायलेट नहीं होना चाहिए, कभी चेंजेस नहीं आने चाहिए। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लोगों को? स्टूडेंट्स याद रखें, अगर कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा, क्योंकि मैं कमेंट सेक्शन को डेली बेसिस पे देखता रहता हूं। अगर कोई डाउट रहेगा किसी भी Aspirant को तो मैं नेक्स्ट सेशन में उसके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। क्लियर है? बस आप लोग मेरे साथ यहाँ पे कॉन्टिन्यूटी में बने रहें। क्लियर? अब प्रेसिडेंट्स रूल क्या चीज रहती है देखिए, लिखा कि it implies the suspension of a state government, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट का सस्पेंशन हो जाता है अगर कोई भी भारत के राज्य के अंदर प्रेसिडेंट्स रूल लगता है, बिल्कुल। And the imposition of the direct rule of the centre, imposition यानी कि डायरेक्ट रूल हो जाएगा उस स्टेट के अंदर सेंटर गवर्नमेंट का। It is also known as states emergency और the constitutional emergency, most important point. फिर ये चीज बोल दी गई है कि अगर प्रेसिडेंट रूल भारत के कोई भी राज्य के अंदर लगता है तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं ना कि वो पर्टिकुलर स्टेट के अंदर या तो स्टेट इमरजेंसी डिक्लेयर की गई या फिर और कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी है। क्लियर, करेक्ट? ओके, आगे चलते हैं। अब क्या लिखा कि supreme court in Bommai case 1994 enlisted the situations, यहां पे एनलिस्ट किया गया है कुछ सिचुएशंस को जहां पे where the exercise of the power under the article 356 could be used, यानी कि कुछ ऐसे याद रखें ये हमारे लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेगा कि जो बोमाई केस 1994 है उसी के आधार पे एक सिचुएशंस को हम लोगों ने एनालिस किया और वो सिचुएशंस कौन सी रहेंगी जिस, जिसके आधार पे भारत सरकार, government of India by using the article 356 of the Indian Constitution President's rule apply कर सकती है। लिखा है ना कि where the execute exercise of the power under the article 356 could be used. यहाँ पे फोकस कीजिए किसकी बात की गई है, यूजेज की बात की गई कि हम लोग उसको फिर यूज कर सकते हैं। क्लियर है? ओके, आगे चलते हैं। यहाँ पे क्या लिखा, ऑन सच सिचुएशंस, अगर ऐसी कभी सिचुएशंस आती हैं is that of hung assembly. अब हंग असेंबली क्या चीज है, यानी कि where after general elections to the assembly no party secure a majority, यानी कि इलेक्शंस होने के बाद कोई भी पार्टी एक मेजॉरिटी शो करने में असमर्थ रहे, यानी कि no party secures a majority, then that case we call it as a hung assembly. Correct. चलता हूं आगे। अब यहाँ पे लिखा गया है कि जो प्रेसिडेंट्स रूल है वो इंपोज किया जाता है किसके through, through the in invocations of the article 356 of the Indian Constitution by the presidents on the advice of the Union Council of Ministers, that is the executive. याद रखिएगा प्रेसिडेंट के द्वारा और on the advice of the Council of Ministers, Union Council of Ministers के एडवाइस पे। करेक्ट है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे चलते हैं। अब यहां पे देखिए कि if the president upon receipt of the report from the governor of the state or otherwise is satisfied that a situation has arisen in which the government of the state cannot be carried on its accordance with the provisions of the constitution, यानी कि अगर प्रेसिडेंट को जो रिसिप्ट मिलती है, रिपोर्ट मिलती है governor of the particular state से और प्रेसिडेंट्स ऑफ इंडिया सेटिस्फाई भी हो जाते हैं जी वो भारत के स्टेट की गवर्नमेंट यानी कि इनकम्पेटेबल है, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो in accordance with the provision of the constitution है, तो स्टेट can not be carried, तो प्रेसिडेंट्स रूल लग सकता है, but on the advice of the union Council of ministers. Correct है स्टूडेंट्स, यहाँ पे कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? आगे चलते हैं हम लोग। अब what do you mean by the parliamentary approval and the durations? तो पार्लियामेंट के क्या अप्रूवल्स होते हैं? तो अगर ये आर्टिकल 356 लगता है प्रेसिडेंट्स रूल के, प्रेसिडेंट्स रूल लगता है पर्टिकुलर स्टेट के अंदर, तो क्या अप्रूवल्स होंगे और उस चीज़ के क्या ड्यूरेशंस रहते हैं स्टूडेंट्स, फोकस करना है यहाँ पे। लिखा गया अ प्रोक्लामेशन इम्पोज किया जाता है कि president's rule must be approved by both the houses of the parliament within the 2 months from the date of its issue. Most important point. यहां पे कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस को बोल दिया गया एक तरह का कि प्रेसिडेंट रूल को लोकसभा से और राज्यसभा से पास करवाना पड़ेगा within the 2 months from the date of its issue. जी बिल्कुल। आगे चलते हैं, आगे क्या लिखा कि the approval takes place through simple majority. यहाँ पे कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते हैं, हालांकि मैं तो बोल दूंगा ये पूरे इसका पूरा ये स्लाइड आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे क्रक्स हैं आप लोगों के लिए। ठीक है, मान लिया कि लोकसभा राज्यसभा से पास करवाना है, अरे सिंपल मेजॉरिटी से पास करवाना है in either house, that is majority of the members of the house present in the voting, उसको बोल दिया जाता है simple majority. Then after initially valid for the 6 month, जब पास हो जाता है तो ये initially president's rule under the article 356 of the Indian constitution ये 6 महीनों के लिए लागू रहेगा भारत के एक पर्टिकुलर राज्य के अंदर, एक स्टेट के अंदर जी। Then the president's rule can be extended for a maximum period of 3 years, और हम लोग इसको ज्यादा से ज्यादा 3 साल तक बढ़ा सकते हैं प्रेसिडेंट्स रूल को with the approval of the parliament every 6 month, यानी कि हर एक 6 महीने के बाद हमें अप्रूवल लेना जरूरी होगा for the, for the president's rule. Correct. चलें आगे। अब देखिए ध्यान से स्टूडेंट्स, आज का हमारा नेक्स्ट न्यूज रहेगा ई ट्वेंटी फ्यूल, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जीएस पेपर 3 के लिए। क्लियर? शुरू करें, शैल वी स्टार्ट? तो ध्यान दीजिए यहां पे क्या लिखा कि भारत सरकार, the Indian government has invited public comments for introducing the adoption, यानी कि भारत सरकार ने पब्लिक कमेंट्स को इंट्रोड्यूस किया, यानी कि एक राय ली है, एक एडवाइस ली गई है, या फिर आप लोग बोल सकते हो व्यू पॉइंट्स को कलेक्ट किया गया by the government of India. क्यों? फॉर इंट्रोड्यूसिंग या adoption of E twenty fuel to promote green fuel like ethanol. Important है।
यहाँ पे क्या चीज इंपॉर्टेंट रहेगी मैं मार्क कर रहा हूं प्रीलिम पर्सपेक्टिव से, इवन Mains के अंदर अगर क्वेश्चन आता है एनवायरनमेंट को लेकर तो हम लोग यहाँ पे ये चीज यूज कर सकते हैं। स्टूडेंट्स ये नोट डाउन कर लीजिए कि जो ई ट्वेंटी फ्यूल है उसको प्रमोट किया जाए ग्रीन फ्यूल की तरह, लाइक द एथेनॉल। क्लियर? अब आगे चलते हैं। ये ई ट्वेंटी फ्यूल के कॉम्पोजिशंस क्या रहते हैं कि जो ई ट्वेंटी फ्यूल है is a blend of 20% of the ethanol with the gas oil in. Very important. यहाँ पे प्रीलिम पर्सपेक्टिव से हर एक चीज इंपॉर्टेंट रहने वाली है कि जो ई ट्वेंटी फ्यूल है उसको ब्लेंड किया जाता है, मतलब मिक्सिंग की जाती है 20% इथेनॉल से, याद रखें with the gasoline. Clear? Then after क्या लिखा कि द करंट, अभी भारत के अंदर अगर आज की बात की जाए, प्रेजेंट की सिनेरियो की बात की जाए, तो the current permissible level of the blending कितना है भारत के अंदर कि 10% ऑफ द इथेनॉल हम लोग ब्लेंड कर सकते हैं इन द इंडिया। क्लियर है? दो इंडिया रीच्ड ओनली 5.6%, हालांकि 10% एलिजिबल है बट फिर भी इंडिया के अंदर 5.6% ब्लेंडिंग पे ही हम लोग पहुंच पाए हैं, 5.6% of the blending in the 2019। Clear है? चलिए ठीक है, हमने बोल दिया ई ट्वेंटी फ्यूल है, इसको प्रमोट करना है ग्रीन फ्यूल की तरह लाइक द इथेनॉल, और ब्लेंडिंग की जाती है 20% इथेनॉल की और 10% अभी तक का भारत में परमिसिबल है और 5.6 हम लोग अचीव कर पाए। ये चीजें करने का कारण क्या था, सिग्निफिकेंस क्या था, पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं स्टूडेंट्स, वो फोकस कीजिए आप लोग। बोला गया कि ये हेल्प करता है reducing the emission of the carbon dioxide, यानी कि आप लोग ये लगा लो कि ग्रीन हाउस गैस जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, हीट ट्रैप करती है, तभी तो हमारे इन जो अर्थ का एटमॉस्फेयर वो बढ़ता है, तो वो रिड्यूस करेगा किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को। यानी कि ये पेरिस समिट से भी हमें बहुत बेनिफिट मिल जाएगा ना अगर हम लोग ये ई ट्वेंटी फ्यूल को यूज करते हैं, हम लोग वो बहुत जल्दी अचीव कर लेंगे पेरिस समिट के एग्रीमेंट्स को, इवन हाइड्रोकार्बन्स को एटसेट्रा। देन आफ्टर क्या लिखा कि इट विल हेल्प, और क्या हेल्प करेगी, to reduce the oil import bill, thereby saving the foreign exchange and boosting the energy security. Correct है यहां तक, कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स आप लोग को यहाँ पे? ओके, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए कंपैटिबिलिटी क्या रहती है, कंपैटिबिलिटी ऑफ द व्हीकल्स बोला गया as per the government the compatibility of the vehicle to the percentage of the ethanol, यानी कि भारत के अंदर जो व्हीकल्स हैं क्या वो कंपैटिबल बैठ जाएंगे इथेनॉल के साथ, और भारत सरकार ने बोला है कि व्हीकल्स की compatibility to the percentage of the ethanol in the blend of the ethanol and the gasoline shall be defined by the vehicle manufacturers and the same shall be displayed on the vehicles by putting a clearly visible stickers. Clear है? ये चीज प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगी, याद रखिएगा। किस चीज को क्लियरली विजिबल स्टिकर्स की भी बात की गई है, व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स का भी एडवाइस लिया गया, and the same shall be displayed on the vehicles by using the visible sticker, या फिर सिंपली स्टिकर्स भी बोल सकते हो आप लोग। करेक्ट है यहां तक? आगे चलते हैं। अब देखिए ध्यान से, ग्रीन फ्यूल को आप लोग बायोफ्यूल भी बोल सकते हो, याद रखें we call green fuel as a biofuel also. अब क्या है, कहते ये एक टाइप ऑफ फ्यूल है जो डिस्टिल्ड रहता है from the plants and animal materials, believed by the some और the more environmental friendly than the widely used fossil fuels that power must that power most of the world. Clear है? अब इसकी कुछ टाइप्स रहेंगे बायोफ्यूल के, जैसा कि सबसे पहले आ रहा है आप, आपके सामने, that is a bioethanol. अब students what do you mean by the bioethanol? तो देखिए बोला गया कि it is derived from corn and the sugar cane, important है यहाँ पे। अब मैं आप लोगों के लिए हाईलाइटर यूज करता जाऊंगा। प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये बात की गई है कि जो बायोइथेनॉल है वो डेराइव किया गया corns and the sugar cane से। अरे किस तरीके से? By using the fermentation process. याद रखें प्रोसेस भी हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हमारे लिए इसका कॉम्पोजिशन इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर है? अब आगे की मैं बात करता हूं, क्या लिखा गया, अ लीटर ऑफ इथेनॉल, एक लीटर इथेनॉल में contain approximately two thirds of the energy provided by a liter of a petrol. याद रखें, क्लियर है? नेक्स्ट चलते हैं, when mix with the petrol, जब हम लोग ये बायोएथेनॉल को मिक्स कर देंगे पेट्रोल के साथ, इट इम्प्रूव द, और ये इंप्रूवमेंट किसके अंदर आ जाएगी, improve the combustion, sorry combustion performances and lower the emission of the carbon monoxide and the sulphur oxide. याद रखें, याद रखें ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बोल दिया गया है स्टूडेंट्स कि कार्बन मोनोऑक्साइड की बात कर ली गई है कि अगर हम लोग इस तरीके से ब्लेंडिंग करते हैं, पेट्रोल भी मिक्स कर लेते हैं, तो क्या होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड एमिट कम होगा। और कार्बन मोनोऑक्साइड क्या चीज़ है, main polluting gas in the vehicles. ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है ये चीज़ें हम लोगों के लिए। क्लियर? आगे चलते हैं बायोडीजल के ऊपर। तो बायोडीजल क्या चीज है, बोला गया कि it is derived from the vegetable oil. Again most important point, जैसा कि बायोएथेनॉल कॉर्न और शुगर केन से ब्लेंड किया गया था, सिमिलरली ये कैसे बनाया गया, ये वेजिटेबल ऑयल से बनाया गया, like soybean oil, palm oil, vegetable waste oil and the animal fats by a biochemical processes, जिसको बोल दिया जाता है ट्रांसएस्टरिफिकेशंस। इंपॉर्टेंट रहेंगी ये बातें आप लोगों के लिए, ध्यान में दीजिएगा, क्लियर है। इवन क्या बोल दिया कि it produce very less और no amount of harmful gases as compare to the diesel. Correct है स्टूडेंट्स यहाँ तक? अब आगे चलिए, यहाँ पे लिखा है मैंने कुछ आप लोगों के लिए न्यूज़पेपर की कटिंग को भी यूज किया, तो फोकस कीजिए। यहाँ लिखा कि जो इथेनॉल है, ethanol is a big fuel obtained primarily from the sugar cane. याद रखना किससे मिल रहा है, शुगर केन की बात की गई है। और अगर हम लोग मिक्स करते हैं, इनकी ब्लेंडिंग करते हैं इथेनॉल की पेट्रोल के साथ, वो रिड्यूस कर देगा और डिपेंडेंसी को on the fossil fuels and help the environment. कैसे करेगा हेल्प एनवायरनमेंट की? कार्बन डाइऑक्साइड कम हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड कम हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड कम हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड्स भी कम हो जाएंगे। ये चीज़ आप लोग ध्यान में दीजिए, तभी तो बोल दिया गया कि इको फ्रेंडली है ये, क्लियर है ना। ग्रीन हाउस है, और बोल दिया गया कि the government set a target of 10% of the ethanol per litre of petrol, और अभी तक हम लोग कितना पहुंच पाए हैं, 5.6% तक ही हम लोगों ने अचीव कर लिया है। क्लियर है? यहाँ पे मेंशन किया था ना, हम लोगों ने देख लिया था कि 5.6% का ही ब्लेंडिंग अभी तक का भारत ने अचीव किया। देन आफ्टर बोल दिया कि ethanol is blended through a separate pumping and the material mechanism, और once blended, अगर एक बार blend कर दिया गया, ethanol cannot be separated from the petrol. Clear? यहाँ पे एक चीज most important बोल दिया गया कि since ethanol can absorb moisture from the atmosphere, dealer says it can cause issues with the vehicle engines. Correct है? आगे चलते हैं। अब क्या चीज है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। अब हम लोग अगर बायोगैस की बात करें तो बायोगैस के लिए फोकस कीजिएगा स्टूडेंट्स। यहाँ पे लिखा गया कि it is produce by anaerobic decomposition of organic matters. Biogas जैसा कि सीवरेज हो गया from animals and the humans, बिल्कुल। देन कुछ major proportion of the biogas is methane and carbon dioxide, यानी कि सी एच फोर और सी ओ टू की बात कर ली जी बिल्कुल।
Through it also has small proportions of hydrogen sulphide, hydrogen, carbon monoxide और सिलोक्सिन्स। सबसे इंपॉर्टेंट आपका कार्बन मोनोऑक्साइड रोल प्ले कर रहा है और कॉमनली यूज किया जाता है biogas for the heating, electricity and for the automobiles. Important है। क्लियर स्टूडेंट्स यहाँ तक? आई होप कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को, बट फिर भी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा स्टूडेंट्स। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक और चीज फोकस करने वाली है बायो ब्यूटेनॉल की। अरे बायो ब्यूटेनॉल है जो वो प्रोड्यूस किया जाता है इन द सेम वे जैसा कि बायो इथेनॉल को बनाया जाता है। अरे bio ethanol that is through the fermentation of the starch, correct. अब बोला कि the energy content in the butanol, अब एनर्जी कंटेंट ब्यूटेनॉल का is the highest among the other gasoline alternatives और it can be added to diesel to reduce the emissions. ये डीजल के अंदर यूज किया जा, जाता, जा सकता है ब्लेंडिंग के लिए टू रिड्यूस द एमिशन, जो डीजल बेस्ड व्हीकल्स रहते हैं। क्लियर है? और कहते हैं it serve as a solvent in the textile industries as it and is also use as a base in the perfumes. Clear है? परफ्यूम्स के अंदर भी हम लोग यूज करते हैं किसको? बायोब्यूटेनॉल को। नेक्स्ट आता है मेरे पास बायोहाइड्रोजन। अरे बायोहाइड्रोजन क्या है? जैसा कि लाइक बायोगैस है, can be produce using a number of processes. जैसा कि हम लोग बायोगैस को प्रोड्यूस करते हैं कई प्रोसेसेस से, सिमिलरली बायोहाइड्रोजन को भी हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं using a number of processes, जैसा कि पायरोलिसिस, गैसिफिकेशंस और बायोलॉजिकल फर्मेंटेशन। क्लियर है? और it can be perfect alternative for the fossil fuels. Correct है स्टूडेंट्स? यहाँ पे कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? आगे चलते हैं। अब यहां देखिएगा लिखा ethanol blended petrol, that is EBP programme. ये क्या चीज है, इसको हम लोग थोड़ा सा डाटा एक्स्ट्रा भी ऐड ऑन करेंगे। पहले इसको फोकस कर लेते हैं जितना भी लिखा है कि to extract the fuel from surplus quantities of food grains such as the maize, then the jawar, bajra fruits, vegetable waste. तो ये रहेगा आपका इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे एक और चीज के ऊपर फोकस किया गया, वो क्या है? दैट इज द प्रधानमंत्री जी वन योजना। क्लियर है ना? जी वन योजना की बात की गई है, 2019 में इसको लॉन्च किया गया। यानी कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, यहाँ पे मैं हाईलाइट अगर यूज कर लूं, चलिए यहां बोला गया कि the objective of the scheme, अब ये स्कीम का जो ऑब्जेक्टिव है वो है is to create an ecosystem for setting up commercial projects. वो कौन से कमर्शियल प्रोजेक्ट्स रहेंगे? And to boost research and development in the two G ethanol sector. ये है आपका प्रधानमंत्री जीवन योजना 2019। अब स्टूडेंट्स आप लोग बस मेरे साथ बने रहें, हम लोग अब थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन करेंगे about the ethanol blended petrol के लिए, यानी कि ईबीपी। सॉरी, अब देखिए ईबीपी क्या चीज है, आप लोग देखिए यहाँ पे नंबर वन, यहां बोला गया कि एम एट ब्लेंडिंग, इनका मेन एम क्या है? ब्लेंड करना है किसको? एथेनॉल विद पेट्रोल। जी बिल्कुल, एथेनॉल को पेट्रोल के साथ ब्लेंड करना है, thereby bringing it under the category of biofuels, यानी कि एक पर्टिकुलर कैटेगरी के अंडर आ जाएगा, that is the biofuels, and saving millions of dollars by cutting fuel imports. तो यहाँ पे हम लोगों ने एक चीज़ पहले भी पढ़ा था कि अगर हम लोग ये ब्लेंडिंग प्रोसेस यूज़ करते हैं तो हम लोग कई इंपोर्ट के ऊपर लगने वाला पैसा बचा सकते हैं। क्लियर है? कई डॉलर्स। और अगर इसी के ऊपर डाटा और ऐड ऑन किया जाए स्टूडेंट्स, तो क्या लिखा कि the government has also reduced, Bharat सरकार ने even goods and service tax यानी कि जीएसटी को भी रिड्यूस कर दिया, किसके ऊपर? On ethanol for blending in fuel from 18% से 5%। याद रखें ये चीज इंपॉर्टेंट है कि भारत सरकार ने भी इथेनॉल के ऊपर जीएसटी को कम कर दिया 18% से 5% पे। क्लियर है? यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये कुछ ऐसे स्टेप्स उठाए हैं या किसके लिए, एक तो एमिशन को रोकने के लिए, एनवायरनमेंट को रोकने के लिए, ग्रीन गैसेस को बचाने के लिए। तो ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं हम लोग के लिए। क्लियर है? अब आगे चलते हैं यहाँ पे यहाँ पे लिखा फिर गोबर को क्या है, ये चीज आ गई है galvanising organic bio agro resources के ऊपर, और ये क्या है गोबर धन स्कीम 2018। फोकस कीजिएगा स्टूडेंट्स यहाँ पे कि it focuses on managing and converting the cattle dung. ये केटल डंग को फोकस कर रहा है कि मैनेज भी करना है, कन्वर्ट भी करना है, एंड सॉलिड वेस्ट को इन द फार्म्स के अंदर to the useful compost, biogas and the bio C N G, compressed natural gas की भी यहाँ पे जिक्र किया गया है, इंपॉर्टेंट रहेगा। Thus keeping the villages clean, इससे क्या होगा, जो रूरल एरिया, जो विलेजेस है वो साफ सुथरे हो जाएंगे। Increasing the income of the rural households, correct है। अब आगे चलते हैं, अगला पॉइंट आता है repurpose used cooking oil, that is R U C O, repurpose used cooking oil. पढ़ते हैं इसके ऊपर क्या चीज है, देखिए ध्यान से। यहां बोला गया है इसको लॉन्च किया गया by the Food Safety and the Standards Authority of India के द्वारा, एफ डबल एस ए आई के द्वारा, इनकी Food Safety and the Standard Authority के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, बिल्कुल। और ये एम क्या था स्टूडेंट्स, इसको रूको को लॉन्च करने का ऑब्जेक्टिव क्या था कि एम है for an ecosystem that will enable to collect the conversion of used cooking oil to the biodiesels. Important है, enable करेगा collection and the conversion of used cooking oil को बायोडीजल के अंदर, जो घरों के अंदर कुकिंग ऑयल यूज कर दिया जाता है, बार बार यूज करने के बाद अगर उसको यूज नहीं कर सकते हैं तो वो कंसेप्ट है कि उसको कन्वर्ट करना है बायोडीजल के अंदर, और it expand the scope of the raw material for the ethanol productions. Even ये स्कोप भी बढ़ा रहा है प्रोडक्शन के, किसके, इथेनॉल के, by allowing use of sugar cane juice, sugar containing materials like the sugar beet, sweet sorghums, starch containing materials like the corns, cassava, damaged food grains like the wheat, broken rice, uh, rotten potatoes, unfit for the human consumptions, for the ethanol productions. तो यहाँ पे ये चीज बोली गई है, क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए कुछ डाटा ऐड ऑन करना चाहूंगा अबाउट द रूको। नंबर वन, तो क्या लिखा गया कि the ministry also launched a repurpose used cooking oil. Correct है स्टूडेंट्स यहाँ पे। इवन क्या लिखा गया कि stickers and a phone app, यानी कि मोबाइल फोन ऐप भी लॉन्च की गई है to enable the collection of used cooking oil. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ पे। देन सेकंड पॉइंट की अगर यहाँ पे बात की जाए तो रेस्टोरेंट्स एंड होटल्स की यहाँ पे भी इंट्रोडक्शन की गई है, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम आपको मिल जाएगा। Restaurants and the hotels interested in supplying used cooking oil can affix the sticker to show availability. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? सो, ये भारत के मंत्रालय के द्वारा भी एक योगदान है, स्टेप्स फॉरवर्ड किए गए। क्लियर है? चलें आगे। नेक्स्ट आया हमारे पास इसी न्यूज के आधार पे कि ये पॉलिसी है, the policy allows the use of surplus food grains for the production of ethanol for blending with the petrol with the approval of the National Biofuel Coordination Committee. Clear है स्टूडेंट्स, ये आप लोगों को यहां तक कोई डाउट तो नहीं है? चलें आगे, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब अब आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है हमारे पास, that is the ISRO satellite launch C M S zero one, और ये काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है for the GS paper number 3 के लिए। क्लियर है? Shall we start students? तो ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या लिखा गया कि भारत का the Indian Space Research Organisation ISRO has launched a communication satellite. तो भारत का इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया कम्युनिकेशन सैटेलाइट को, that is the C M S zero one on board in its polar satellite launch vehicle P S L V C fifty के द्वारा लॉन्च किया गया। याद रखना ये चीज इंपॉर्टेंट रहती है, that is a polar satellite launch vehicle P S L V C fifty. Clear है? कहां से? वो था आपका Satish Dhawan space centre, Andhra Pradesh. Clearly और अगर मैं बात करूं, इसरो ने ठीक पिछले महीने नवंबर 2020 ISRO launched India's Earth और observation satellite that is E zero sorry E O S zero one. याद रखें, एक मिनट, गिव मी सेकेंड्स, अब ठीक रहेगा। यहां पे लिखा गया कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट EOS-01 को भी लॉन्च किया गया था नवंबर 2020 की ठीक पिछले महीने, एंड 9 अदर कस्टमर सैटेलाइट्स और 9 अदर कस्टमर सैटेलाइट्स भी इसी के साथ थे। क्लियर है? अब जो CMS-01 है ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है students, envisaged for providing services in the extended C band frequency, यानी कि जो टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में सी बैंड फ्रीक्वेंसी है उसको और भी बढ़ाएगी, बिल्कुल है। स्पेक्ट्रम क्या रहता है? A group of frequencies called the spectrum, तो ये चीज ध्यान में रखो। बोला गया कि the C band is a designation for a proportion of the electromagnetic spectrum in the microwave range of the frequencies, और वो रेंज रहेगा 4 से 8 गीगाहर्ट्ज का। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे रहेगा स्टूडेंट्स, याद रखना साइंस एंड टेक के आधार पे ये चीज इंपॉर्टेंट है कि एक तो सी बैंड फ्रीक्वेंसी को बढ़ाया जा रहा है with the help of the CMS-01 satellite, बिल्कुल है, और वो electromagnetic spectrum in the microwave range of frequencies को यूज किया जाएगा, ranging from the 4 to the 8 gigahertz. Clear है? देन आगे देखिए इट्स कवरेज। अब ये सैटेलाइट का एरिया कितने, कवरेज कौन कौन सा एरिया कर रही है, विल इंक्लूड इंडियन मेनलैंड, यानी कि पूरे भारत का, ये वाला पूरे भारत का मेनलैंड हम लोग कवर अप कर रहे हैं। जी बिल्कुल, हम लोग ये पूरे हमारे प्रिय भारत का मेनलैंड कवर कर रहे हैं, प्लस अंडमान और निकोबार भी कवर अप किया जा रहा है, अंडमान और निकोबार, इवन बे अरब सागर में क्या है हमारे पास, लक्षद्वीप आइलैंड, उसको भी कवर अप किया जा रहा है। और the satellite is expected to have a life of more than 7 years, और बोल दिया गया कि CMS-01 satellite की लाइफ रहेगी 7 इयर्स, यानी कि ये 7 साल तक तो कॉन्टिन्यूसली काम करेगी भारत के लिए। क्लियर है? तो ये यानी कि overall all over the India plus mainland plus, plus the ocean islands को भी ये प्रॉपरली कवर अप कर रही है। क्लियर? अब देखिए मैं थोड़ा सा इरेज कर रहा हूं यहाँ पे। तब यहाँ पे क्या लिखा कि ये सैटेलाइट है was injected precisely into the predefined, कहाँ पे, जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट, यानी कि याद रखना जीटीओ में हमारे पास क्या क्या है, हमारे पास लो अर्थ ऑर्बिट है, मीडियम अर्थ ऑर्बिट है, जियोसिंक्रोनस अर्थ ऑर्बिट भी है, और ये कहाँ पे जा रही है, जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट जीटीओ में। Eventually it will be placed into Uh, sorry, into its specified slot in the geosynchronous orbit after a series of the maneuvers. Clear है?
कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे? Shall we move further students? Okay, अब मैं आगे चल रहा हूं आप लोगों के लिए। अब देखिए क्या चीज़ है इसी न्यूज़ के अंतर्गत कि जो C M S zero one है सैटेलाइट, ये रिप्लेस करती है, किस चीज़ को रिप्लेस करेगी? Will replace and enhance the services of G sat twelve. याद रखिएगा, अगेन इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि पता होना चाहिए कि इससे पहले जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थी वो कौन सी सैटेलाइट थी भारत के लिए, that is the G sat twelve. Correct है स्टूडेंट्स यहाँ तक? अब बोला गया कि जो जी सैट ट्वेल्व है वो भी एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, वो भी किसके द्वारा बिल्ड किया गया? बाय द इसरो। याद रखना इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ही इसको भी बनाया गया था, करेक्ट। आगे चलता हूं, ये प्रोवाइड करती है कुछ फैसिलिटीज को for the various communication services, जैसा कि tele education, tele medicine and the village resource centers, V R C. Most important point है, that is village resource centers, correct. चलें आगे। अब देखिए जो बोल रहे हैं कि P S L V C fifty one will be the next special mission for the ISRO. अब भारत का इसरो का नेक्स्ट सॉरी मिशन है P S L V C fifty one, as it will carrying the country's first satellite under the space reform program announced by the Indian government. Again most important है, क्लियर है यहाँ पे भारत का country's first satellite under the space reforms program जो अनाउंस किया गया भारत सरकार के द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, करेक्ट। अब आगे देखिए बोला गया कि the government had announce the opening up of space sector. Bharat सरकार ने ओपन किया स्पेस सेक्टर को प्राइवेट प्लेयर्स के लिए with the inceptions of the Indian National Space Promotions and the authorization centers in space. Most important point for the prelim perspective, याद रखें ये चीज आप लोग, इंपॉर्टेंट है ये चीज। Had announced the opening up of the space center to the private players with the inceptions of Indian National Space Promotion and the authorizations. Correct है स्टूडेंट्स यहाँ तक? आगे बढ़े तो आगे देखिए क्या है कि जो Indian space sorry Indian National Space Promotion and the Authorization Centre यानी कि इन स्पेस की बात की गई है, ये एक्सपेक्ट है to hand hold, promote and guide the private industries. ये गाइडेंस भी देंगी प्राइवेट इंडस्ट्रीज को in the space activities through encouraging the sorry encouraging the policies and friendly regulatory environments. Correct. चलें आगे। अब satellite to be on board the P S L V C fifty one, जो हमने अभी फोकस किया ना कि भारत सरकार का इसरो का अगला स्पेशल मिशन है P S L V C fifty one, तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। यहाँ पे क्या लिखा कि पिक्सल इंडिया नेम्ड है आनंद सतीश सैट। याद रखें ये दो चीजें नेम्ड हैं, that is Anand and Satish sat from the Space Kidz India, that's Unity Sat from sorry from a consortium of the universities. अब पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स क्या चीज होती है, जैसे that is a PSLV। तो ध्यान दें यहाँ पे बोला गया कि भारत का India's polar satellite launch vehicle ये एक थर्ड जनरेशन है, PSLV launch vehicle, third generation launch vehicle है और PSLV is the first launch vehicle which is equipped with the liquid stages, most important. याद रखें भारत सरकार का PSLV ही इकलौता एक ऐसा रहेगा जो आप लोग बोल सकते हो अभी तक का कि PSLV is the first vehicle which is equipped with the liquid stages. Clear है? यानी कि प्रोपल्जन की बात की गई है स्टूडेंट्स यहाँ पे। अब आगे देखिए, यहाँ पे आगे क्या लिखा गया कि जो PSLV first successful launch है वो कब किया गया, अक्टूबर 1994 में। क्लियर? और PSLV was used for two और द मोस्ट इंपॉर्टेंट मिशंस। कौन कौन से इंपॉर्टेंट है? अगेन अगेन इंपॉर्टेंट है कि PSLV को अभी तक का दो मोस्ट इंपॉर्टेंट मिशंस में यूज किया जा चुका है, that is the Chandrayaan 1 जो 2008 में शुरू किया गया था and the Mars orbital spacecraft in the 2013। Important रहेंगे ये चीज़ें, बैकग्राउंड है, ये चीज़ हिस्ट्री है, ये बताता है कि हम लोगों ने PSLV को लेकर कितना सक्सेस रहे हैं चंद्रयान 1 में 2008 में, then the 2013 Mars orbital spacecraft, correct. अब सिमिलरली जैसा कि PSLV हमारे पास GSLV भी है, that is the geosynchronous satellite launch vehicle, वो है mark second and the GSLV mark three, sorry MK mark बोल दीजिए, are the other two launch vehicles. अब इसके लिए थोड़ा सा डाटा पढ़ें आप लोग कि जो GSLV MK second है वो लार्जेस्ट लॉन्च व्हीकल है जो भारत के द्वारा बनाया गया, developed by the India, which is currently in operation. और ये फोर्थ जनरेशन लॉन्च व्हीकल है, third generation the PSLV, fourth है GSLV MK second. ये एक थ्री स्टेज व्हीकल है विद द फोर लिक्विड स्ट्रैप्स और the indigenously developed cryogenic upper stage, यानी कि CUS का जिक्र किया गया। ये क्या चीज है CUS क्रायोजेनिक अपर स्टेज? ये एक फ्लाइट प्रूवन है from the third stage of the GSLV MK third second. Clear? अब अगर मैं बात कर लूं GSLV MK3 की, ये चूज किया गया था चंद्रयान 2 स्पेसक्राफ्ट लॉन्च के टाइम पे, चंद्रयान 2 स्पेसक्राफ्ट में। क्लियर है?
ये एक थ्री स्टेज हैवी लिफ्ट है, याद रखें हैवी लिफ्ट लॉन्च व्हीकल है। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, ये कब यूज किया गया था माय डियर स्टूडेंट्स? ये आपका यूज किया गया था, आपका ये यूज किया गया लॉन्च के दौरान, वो भी चंद्रयान टू स्पेसक्राफ्ट में। और ये एक थ्री स्टेज है और हैवी लिफ्ट लॉन्च व्हीकल है, डेवलप्ड बाय द इसरो। और the vehicle has two solid steps, एक रहेगा core liquid booster and a cryogenic upper stage C U S, यानी कि एड ऑन क्या किया गया, कोर लिक्विड बूस्टर को, और उसके बाद क्रायोजेनिक अपर स्टेजेस को। क्लियर? चलें आगे। अब जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट क्या रहता है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे भी लिखा गया अ जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट एक हाई अर्थ ऑर्बिट है that allow the satellite to match the earth rotation, यानी कि जो धरती के रोटेशन के साथ मैच करता है और कितना हाइट्स पे है from the surface of earth, ये आपको मिल जाएगा locate at 22,236 miles above the earth's equator. This position is a valuable support, sorry, sport for monitoring the weather, communications and the surveillances. Okay. Then geosynchronous transfer orbit क्या चीज है, GTO। ध्यान दीजिएगा, लिखा कि टू अटेन द जियोसिंक्रोनस, या आप ऐसा जियोस्टेशनरी भी बोल सकते हो, अर्थ्स ऑर्बिट, यानी कि बिल्कुल पैरेलल, ठीक है ना। A spacecraft is first launch into an elliptical orbit, धरती के एलिप्टिकल ऑर्बिट की बात की गई, ऐसे एलिप्टिकल ऑर्बिट की, और इसको क्या बोल दिया गया, जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट GTO। करेक्ट है। आप ध्यान दीजिएगा, अब यहां पे ध्यान दें आप लोग कि a GTO is highly elliptic, बिल्कुल, इट्स पेरिजी मतलब closest point to the earth क्या रहता है, पेरिजी जो धरती के सबसे नजदीक रहेगा, is typically as high as low earth orbit LEO, while apogee यानी कि फारदेस्ट पॉइंट वो क्या रहेगा, जियोस्टेशनरी और इक्वली जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट। करेक्ट है स्टूडेंट्स, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? मैं फिर से वही बोलना चाहूंगा, अगर आप लोगों को न्यूज के अंदर कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं। और ये सेशन का PDF आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए लिंक पे जाकर आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? चलें आगे। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है that is the prime prime minister's वानी, यानी कि India's new public wifi project, और ये इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए GS paper two and GS paper three के लिए।
Shall we start students? ध्यान दीजिएगा क्या लिखा कि the Union Cabinet recently clear a proposal. Union Cabinet ने रिसेंटली प्रपोजल को क्लियर कर दिया है by the Department of Telecommunication dot के द्वारा to set up public WiFi access network interference. Clear? Then बोला अब पब्लिक वाईफाई असेस यानी कि network interface which is called Prime Minister's Vani, यानी कि Prime Minister's WiFi access network interface was the first recommended by the, सबसे पहले किसने रिकमेंड किया? ट्राई ने, यानी कि Telecom Regulatory Authority of India in the 2017 में। करेक्ट। अगर थोड़ा सा और ध्यान में देखा जाए कि पीएम वानी में ये इन्वॉल्व करते हैं मल्टीपल प्लेयर्स को, जैसा कि पीडीओस को, पीडीओ, पीडीओएस को, ऐप प्रोवाइडर्स को एंड सेंट्रल रजिस्ट्रीज को, और PM Vani infrastructure can be structured in the form of a pyramid, यानी कि पिरामिड के स्ट्रक्चर में इस ढंग से इसको इंप्रूवमेंट की क्या रखा गया है, स्ट्रक्चर को डिजाइन किया गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग कीजिए, कहते हैं who can set up mobile WiFi hotspots, तो anyone with the commercial broadband connection can be provided with the facility. जी कहते one can connect to the public WiFi by simply using the WiFi access network Vani authorized app, यानी कि only one time registry will be required with any WiFi provider. Then payments can be made through a specially created wallet linked to the app. अब government hopes to have lakhs of public WiFi hotspots. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? आई होप आपको कोई डाउट नहीं होगा यहाँ पे। क्लियर? अगर है तो please let me know in the comment section. आगे बढ़ रहा हूं। अब देखिए क्यों जरूरत पड़ गई need for a public WiFi network in India. तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आप लोग, यहां बोला गया है कि to increase the proliferations of the internet services in the country, बिल्कुल, with the PDOs which will basically be small retail outlets across the length and the breadth of the country. लंबाई, लेंथ और ब्रेड्थ में बोलेंगे। लास्ट माइल कनेक्टिविटी को भी ध्यान में रखा गया। और इसके हम लोग बोल रहे हैं ना कि नीड क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट ये पॉइंट रहेगा सिविल सर्विसेज के लिए, जो भारत को डिजिटल इंडिया के रूप में चेंज कर रहा है। यानी कि फ्रॉम 2015 से जून 2020 तक भारत ने 302 मिलियन इंटरनेट सब्सक्राइबर्स को ग्रो किया, टू 750 मिलियन तक ले गया, डबल कर दिया, डबल से भी ज्यादा।
Clear? That is a compound annual growth rate of 20%, making India one of the fastest growing internet market in the world. Correct है? However, this statistics overshadow the quality of access, यानी कि only 23 millions are wired internet subscribers. Then third point में, in digital India vision is to be achieved, there is need to deliver a resilient and a reliable connection to the every Indian so that they can have reliable access everywhere at affordable price points. Clear है ना? ये हमने अचीव करने with the help of public WiFi network in India. Clear है ना? Then according to the digital quality of the life index 2020, Bharat India was placed at 9th position पे आ चुका है in the internet affordability, outperforming even countries like the UK, USA, China, while the internet quality and e-infrastructure, India was almost at the bottom of the pillar place at 78 and 79 out of 85 positions respectively. Clear? आगे चलते हैं। अब आगे देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या है, यहाँ बोला गया कि it has a potential to generate 2 crore jobs, entrepreneurship opportunities भी मिलेंगी beside offering cost effective means of mass connectivity. Then given the national digital communication policy जो गोल करता है 1 crore public WiFi hotspots को by 2022 and with the present numbers being merely at 3.5 lakh. आप खुद देख लीजिए कहां से कहां जाना है। और बोल दिया कि प्रधानमंत्री जी का जो वाणी है is expected to result in the creation, एक एक्सपेक्ट है कि वो क्रिएट कर सकें डिमांड को, scope for the developing the components of this pan India activity, यानी कि आत्मनिर्भर भारत के अभियान के अंदर भी इसको ले लिया प्रधानमंत्री वाणी को। Then combining this with the liberalization of the other services provider OSPs regulations, one can see that India is paving the way for the digital SMEs, इनकी small and the medium size entrepreneurship वो online हो जाएंगी। Further ease of doing business and the ease of living भी बढ़ जाएगा with the help of the Wi-Fi. Clear? आगे बढ़ते हैं। अब नेटवर्क सिक्योरिटी को लेकर क्या चीज है, लिखा कि most WiFi hotspots don't encrypt the information that is sent over the internet, therefore are not secure. Clear? ये secure नहीं है, encryption नहीं हो पाता है, हैकिंग होने का डर है, unapproved access to the personal information on the device, बिल्कुल। However, ये कुछ ऐसे चैलेंजेस है जो इंडिया को ओवरकम करने होंगे और करेगा भी भारत हमारा।
However, India public Wi-Fi hotspot networks envisage that access to the internet through these points will be permitted only through KYC, Know Your Customers, and a mix of OTP, one-time password, and the MAC ID based authentication system. बिल्कुल। अब thereby minimizing the risk of network security. Correct है स्टूडेंट्स, यहां तक आप लोगों को आगे बढ़ सकते हैं क्या हम लोग? मैक आईडी बेस्ड ऑथेंटिकेशन हैं और इसी से तो रिस्क मिनिमाइज किया जाएगा। वायबिलिटी क्या है कि public WiFi network in India also been called into question with the several tech giants. लिखा 2017 में Facebook had launched Express Wi-Fi, the project made little impact. Google Stations project को भी लॉन्च किया गया to provide free Wi-Fi in more than 400 railway stations across India and thousands of the public places, which is launched in 2015 was shut down earlier this year. इसको बंद करना पड़ा था। क्लियर है? देन वाईफाई क्या चीज़ है स्टूडेंट्स, देखें लिखा एक नेटवर्क टेक्नोलॉजी है जो रेडियो वेव को यूज करती है to allow high speed data transfer. WiFi allow किया जाता है लैन के द्वारा, लोकल एरिया नेटवर्क के द्वारा, जी बिल्कुल। Then WiFi can also be use to provide wireless broadband internet access, बिल्कुल, जैसा कि लैपटॉप्स में, स्मार्टफोन में, टैबलेट्स, कंप्यूटर्स में एंड इलेक्ट्रॉनिक गेमिंग कंसोल्स में आप लोग यूज कर पाते हैं। इवन हॉटस्पॉट्स की भी प्रोवाइड किया गया कि WiFi enabled devices are able to connect to the internet when they are nearby areas that have WiFi access called the hotspots. Then according to the, सुनना ध्यान से, Cisco annual internet report 2018 से 2023 का, there will be a nearly 623 million public Wi-Fi hotspots across the world by the 2023, up from the 169 million hotspots as of the 2018. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? तो स्टूडेंट्स अगर कोई डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास इससे भी आगे न्यूज़ है, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफ़ी अच्छा लगा होगा। So thank you students.